चुलाइ पैच्च नूट्स प्रिविव बैटलक्राउंस मोबाईल इंडिया खिलने वाले सभी खिलाडियों को शुपकाम नाए M249 LMG एर डॉप से हटा दी गई है और अब फिल डॉप में मिलेगी काराकिन मैप के अलावा M249 पाकी हर बज़े हुए क्लासिप मैप्स में मिलेगी अब हम देखेंगे एक नया वेपन जो है MG3 सप्लाइ क्रेट में ये जगा लेता है M249 की और ध्यान रखियेगा ये सिर्फ सप्लाइ क्रेट में ही मिलेगा MG3 भी एक लाइट मशिन गन है इसकी एक खूबी है कि इसकी फायर पावर निरंतर है ये 7.62 आमर का इस्तमाल करती है और 45 बुलेट्स इसके मैकसीन में रह सकती है उसकी फायर पावर तेज और निरंतर है हाला कि रिलोड करने में थोड़ा अधिक समय लगता है MG3 सिक्से स्कोप तक ले सकता है ये भी ध्यान रखिये कि किसी अन्य अटैच्मेंट्स का उपयोग नहीं किया जा सकता है और इस फेपन के लिए कोई सिंगल शॉट मोड नहीं होगा आप MG3 मोड के लिए 660 या 990 रपीम मोड के बीच में चूज कर सकते है इसमें एक बाइप और भी होता है जो आपके लेटने पर अपने आप डिपलॉय हो जाएगा स्थीर्था में सुधार करने के लिए एक अच्छा टीप आप लेट सकते है आप Healing Consumables को फेक सकते है Healing Consumables को Trajectory Slot में जोड़ा गया है उन्हें फेकने के लिए आप एक Healing Consumables को चुन सकते है और Throw Button पर Tap करे प्लेयर्स को ध्यान रखना चाहिए कि जब कलत तरीके से फेका जाए तो उचल सकता है तो कृपया इस फीचर का उपयोग करते समय ध्यान दे टीम के सदस्द से दूर से पूछना संभव है कि वो आपको Healing Consumables फेके रैंकिंग सीजन अपडेट हो गया है और इस सीजन में अलग होगा इसमें एक टियर एड़ किया गया है जो Ace और Conqueror के बीच में होगा और अब टीयर के आईकॉंस लेवल अपके इफेक्स भी अपडेट हो जाएंगे रैंकिंग सीजन में एक Challenge Point सिस्टेम भी एड़ हो जाएगा आप Challenge Point कमा सकते हैं इसको कमाने के लिए आप अपने साथियों के साथ एक Full Game Complete करे केम को बीच में ना चुरे और अपने साथियों को एटाक ना करे चाहे आप Battle से जल्दी क्यों ना Eliminate हो जाए अगर आप Challenge Point एक लेवल तक पार कर जाते हैं तो आप Deductate Ranking Points को कम कर सकते हैं Season Series वाले Rewards उनको दिये जाएंगे जिनोंने उसी सीजन में एक उपर वाला टियर हासिल किया है पिछले सीजन से तुलना करेंगे तो उससे बहतर चीज़े उपलब्ध है कुछ समय के लिए Mission Ignition Mode Erangle Map में मिलेगा इस Theme Mode में Erangle के 6 High Tech स्थान होंगे Transit Center, Georgia Pole, Tech Center, Sosnow का Security Center, Logistic Agency और Energy Center काफी सारे दिल्चस्प अपडेट्स होंगी इस Mode में अगर आप उच्छुक है तो आए इन अपडेट्स को जानते है इस Mission Ignition Mode में जब आप Parachute से Land कर रहे होंगे तो शेरो के नाम 3D में देखे जा सकते है और आप Map पे Mark किये गए Point पर Automatically Drop कर सकते है Hyper Lines एक AC High Tech हवा में उड़ती हुई Line है जिससे आप एक जगा से दूसरे जगा पे जा सकते है ये Line कुछ निर्दारिद समय पर ही चलती है और इनके Roots भी तैह है आप Mini Map पे Mark Station से Train ले सकते है और जल्द ही आप दूसरे स्टेशन पहुच सकते है Semi Truck स्वय ट्राइविंग वाहन है जो निर्दारिद मार्क पर चलते है और सप्लाइस से भरे होते है अगर आपको अच्छी लूट चाहिए तो इन ट्रक्स पर आक्रमन करे अगर आप इन्हें नस्ट करने में सफल हुए तो आपको सप्लाइ बॉक्सेस का रिवॉल्ड मिलेगा जहां से भी देखे ये एक भविश्य की चीज लगती है The G30 Air Gravity Free Motorcycle जमीन के उपर मंदराता है और इस पर दो लोग बैच सकते है क्योंकि ये दोनों जमीन और पानी पर चलती है आप पूरा मैप घुम सकते है जब फ्लेयर्स एयर कन्वेयर पर बैठेंगे तब वो हवा में होंगे इस एयर कन्वेयर पर दो लोग बैच सकते है A.S.A. मबाकान सबसे नई असल्ट राइफल है जो मिशन इगनिशन मोड में डाली गई है ये 5.56 M.O. यूज करती है और 30 कोलिया एक रिलोड में फायर करती है इसमें फायरिंग के तीन मोड से फुली आटोमाटिक, बर्स्ट मोड और सेमी आटोमाटिक मोड और इसमें सकोप, कैंटेट साइट, मैगजिन्स ये सब एटाच हो सकती है A.S.A. मबाकान को यूज करिए और हमें कमेंस में बताइए कि कैसी लगी मीनी मैप में आप पपी आइकोन को फॉलो करेंगे तो आपको एक स्पेशल पेट्रोल डॉग मिलेगा इस पेट्रोल डॉग के साथ अब दुरलब और उच आइटम्स को लोकेट कर सकते है तैक्टिकल मार्किंग डिवाइस के साथ अब खुद भी चेक कर सकते है कि आपका साथी किस दिशा में फायर कर रहा है दुश्मन की जगा कहा है और सडक की जानकारी भी मीनी माप पे मिल जाएगी और ये आपको आसपास के ग्रेनेट की सूचना दिलवाएगी इस हाई टेक शहर में आप रायर शिल्ड से अपने आपको बुलेट से सुरक्षित कर सकते है इसकी बनावट काफी बड़ी और मजबूत है आपक कालेन में इसे इस्तमाल करना ना भूले एक पार आप इसे सेट करतेंगे फिर इसे हिला नहीं सकते तो जरूरी है कि आप एक बड़िया जगा देखके अपनी शिल्ड का इस्तमाल करे और बटन दबाके उसे सेट कर दे आपके गेम को और परस्नलाइज करने के लिए हमने और सेटिंग्स लगा दी है हर एक बंदू की सेंसिटिविटी आप अलग से सेट कर सकते है और अपने गयन की सेटिंग्स को कॉपी करके ओनलाइन ही स्टोर कर सकते है कुछ low specification वाली devices पर smooth से भी नीचे एक graphic को option डाल दिया गया है हमने 90 fps कुछ नई devices के लिए भी डाल दिया है आप अब gyroscope की sensitivity का परिवर्तन कर सकते है जब gyroscope activate होगा और आप firing कर रहे होंगे तब tilt camera की sensitivity भी बदली जा सकती है हमने एक और setting डाली है जिसे gyroscope का उपर और नीचे वाला effect उल्टा हो जाएगा कुछ चीजों को आप discard करने के बाद भी pick up हो रही है फिकर ना करिए इस update में ये मुद्दबिस पस्ट हो गया है settings में जाकर do not pick up dropped scopes पर click करिए बेफिकर हो जाएए अब आपके discard किये चीजे अपने आप pick नहीं होगी और हाँ एक और चीज़ advanced pick up option इसे आप अपने हातियार का favorite attachment set कर सकते है ये set करने के बाद आपकी favorite attachment बाकी सब को replace कर देगी आप setting को इस समय adjust भी कर सकते है third person camera में देखने का option default रूप से 80% होता है और इसे 90 तक बढ़ाया जा सकता है ये relatively wide camera वाले devices पर दिखाई नहीं देता विभिन EPS पर तेजी से launch का संतूलन में सुधार किया गया है ताकि burst speed में कोई अंतर ना हो हम बैठने के लिए तरक की गिंती करते है और साथ ही बैठने की प्रती क्रिया समय में सुधार करते है आप विभिन्न मूमेंस को भी आजमा सकते है healing consumables का उपयोब करते समय आटो पिक अप रोक दिया जाता है यदि वर्तमान हतियार उपयोग के दोरान कोला बारुत से बाहर हो जाता है तो automatically अगले उपलब हतियार में बदल दिया जाता है बिना कोई ammunition वाली flare guns automatically नहीं उठाई जाएंगी remaining mag देखने के लिए अब अलग-अलग रंग है यदि ये 25 प्रतीशत या उससे कम है तो ये पीला हो जाता है और ये लाल हो जाता है यदि ये 10 प्रतीशत से नीचे चला जाता है अब आप अपने साथियों के लिए जुडाव की स्तीथी देख सकते है जब उन्हें शूट किया जा रहा हो तो आप इन्हें उनके व्यक्तिकत स्टेटस बार में देख सकते है इरैंगल और मीरामार में कुछ इमारतों में कास के खिड़किया जोड़ी गई है रॉयल पास के लिए अपडेट साइकल को दो महने से एक महने तक बदल दिया गया है नए पीके को जुड़ाने के वज़े से एक सामान अक्टिविटी पॉइंट्स वाली क्लैंस अब एक दूसरे के साथ कंपिट कर सकती है गैलरी फंक्शन को अब बंग कर दिया गया है इसके अलावा अब आप अपनी जीत के बाद एक ब्रॉण स्टैचू जोड़ सकते है इनपीसी मीनी टीवी रे जोड़ दिया गया है रे आपको लॉबी में संदेश अलर्ट और गूसनाओं के बारे में सूचित करता है और आपको इसे आसानी से नेविगेट करने में मदद करता है ये एक प्यारा इमोटी कॉन के रूप में एक अतिरिक्त बोनस की तरह जो आपको लॉबी के माध्यम से अपने रास्ता नेविगेट करने में मदद करता है ऐसा तब दिखाय जाता है जब आप गेम शुरू करते है और आपको विबिनना अपडेट्स के बारे में सूचित करते है ये आपके साथ प्रैंक भी कर सकता है और हसी के अच्छे समझ के लिए जाना जाता है मुझे आशा है कि आप सभी को रे के साथ बहुत मजाएगा ये आज के अध्यतन प्रिविव का अंत है अब चिकन बिनर का समय आ गया है